दुनिया के हर नेता काफी समय आपी के गुर्णगान करता था और ये बात जब मैं हमारे सबसे प्राचिनतम भाषा और ये हम गर्वसे कहना चाहिए दुनिया की सबसे प्राचिनतम भाषा तमिल उस तमिल भाषा में संतिर्वलवर जे ने कहा है केडरियाग केट इड्डुतम वंड्रगुंडरा नांडेन पर नाटिन तलई इसका भाव है कि दुनिया की सर्वस्रेष्ट भूमी वो है जो अपने विरोधियों से बुराईया नहीं सिखती और जो अगर कभी कष्ट में भी आई तो दूसरों के कल्यान में कोई कमी नहीं करती साथियों आप सबने इस मंत्र को जी करके दिखाया है हमारे भारत की हमेशा यही विशेष्टा रही है सांती का समय हो या संकट का हम भारतियों ने हर परिस्तिति का हमेशा डट करके मुकाबला किया है इस वजह से इस महान भूमी को लेकर एक अलग व्यहवार हमने देखा है जब भारत ने कॉलोनियलिजम के विरुत मोर्चा खोड़ा तो दुनिया के अनेक देशों में आजादी के संगर्ष के लिए यह प्रेना बन गया जब भारत टेरुरिजम के सामने खड़ा हुआ तो दुनिया को भी इस चुनोती से लरने का नया साहस मिला सातियों भारत आज करप्शन को खत्म करने के लिए टेक्नोलोजी का जादा से जादा इस्तमाल कर रहा है लाखों करोड उरुपिये जो पहले तमाम कम्यों की वज़र से गलत हातों में पहुंच जाते थे वो आज सीधे लाभार्थी के बैंक खाते में पहुंच रहे हैं आपने देखा होगा भारत ने जो नई व्यवस्ताएं विक्सित की है उनकी कॉरोना के इस समय में बैस्विक संसाओं ने भी भूरी भूरी प्रसंसा की है आदुनिक टेक्नलोजी से गरीब से गरीब को एमपावर करने का जो अभियान आज भारत में चल रहा है उसकी चर्चा विश्व के हर कौने में है हर स्तर पर है भाईयों और भेनों हमने दिखाया है कि रिन्यूबल एनर्जी के मामले में डेवलपिंग वर्ल का कोई देश भी लीड ले सकता है आज भारत का दिया वन सं वन वर्ल वन ग्रीड ये मंत्र दुनिया को भी अपील कर रहा है साथियों भारत का इतिहांस गवा है कि भारत के सामर्थ भारतियों के सामर्थ को लेकर जब भी किसी ने आशंका जताई सारी आशंका एक गलत साबित हुई है गुलामी के दोराम विदेश्ट में बड़े बड़े विद्वान कहते थे कि भारत आजार नहीं हो सकता क्योंकि यह तो बहुत बटा हुआ है कि वह आशंका एक गलत साबित हुई और हमने आजादी पाई कि साथियों जब भारत को आजादी मिली तो यह भी कहा गया कि इतना गरीब और इतना कम बड़ा भारत कम पड़ालिखा भारत कि यह भारत तो तूट जाएगा विखर जाएगा डेमोक्रेसी तो यहां असंभव है कि आज की सच्चाई यही है कि भारत एक जूट भी है और दुनिया में डेमोक्रेसी अगर सबसे मजबूत है वाइबरेंट है जीवन्थ है तो वो भारत ही है भाईव और भेनों आज़ादी के बाद ही दसकों तक यह नेरेटिव भी चला कि भारत गरीब अस्विक्षित है इसलिए साइन्स और टेकलोलोजी में इन्वेस्टमेन की संभावनाय कम आकी गई आज भारत का स्पेस प्रोग्रेम हमारा टेक स्टार्ट अप इको सिस्टिम दुनिया में अग्रणी है कोवीड की चुनोती के साल में भी कई नए उनिकॉंस और सेंकडो नए टेक स्टार्टरप्स भारत से ही निकल करके आये हैं फ्रेंड्स पेंडेमिक के इस दौर में भारत में फिर दिखा दिया कि हमारा सामर्थ क्या है हमारी ख्षमता क्या है इतना बड़ा देश देमोक्रेटिक देश जिस एक जुड़ता के साथ खड़ा हुआ उसकी मिशाल दुनिया में नहीं है PPE केट्स हो हो, मास्क हो, बेंटिलेटर्स हो, टेस्टिंग केट्स हो यह सब भारत बार से ही मंगाता था आज इस कोरोना कालखन में ही उसने अपनी ताकत बढ़ाई और आज भारत ना सिर्फ इन में सेल्फ रिलाइंट बना है बलकि इन में से कई प्रोड़क्स का एक्सपोर्ट भी करने लगा है आज भारत दुनिया के सबसे कम फेटलिटी रेट और सबसे तेज रिकवरी रेट उन देशों में भारत एक है आज भारत एक नहीं बलकि दो मेड इन इंडिया कोरोना वैक्सिन के साथ मानवता की सुरक्षा के लिए तयार है दुनिया की फार्मसी होने के नाते दुनिया के हर जरुरत मन तक जरुरी दवाएं पहुचाने का काम भारत ने पहले भी किया है और आज भी कर रहा है दुनिया आज सिर्फ भारत की वैक्सिन का इंतेजारी नहीं कर रही बलकि दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सिनेशन प्रोग्राम भारत कैसे चलाता है इस पर भी नज़रे हैं साथियों इस वैस्वी महामारी के दौरान भारत ने जो सीखा है वही अब आत्म निर्भर भारत अभ्यान की प्रेणना बन गया है हमारी यहां कहा गया है शत हस्त समाह शत हस्त समाह सहस्त रहस्त संकिर यानि सेंकड़ों हाथों से अर्जिन करो लेकिन हजारों हाथों से बांटो भारत की आत्म निर्भरता के पीशे का भाव भी यही है करोडों भारतियों के परिश्रम से जो प्रोड़क्स भारत में बनेंगे जो सॉल्यूशन्स भारत में तयार होंगे उससे पूरी दुनिया का लाप होगा दुनिया इस बात को कभी नहीं भूल सकती है कि जब वाई टू के समय भारत की भूमी क्या का रही भारत ते किस प्रकार चे दुनिया को चिंता मुक्ठ किया था इस मुश्किल में भी हमारी फार्मा इंडुस्ट्री का रोल ये दिखाता है कि भारत जिस भी क्षेत्र में समर्द होता है उसका लाप पूरी दुनिया तक पहुंता है साथियों आज पूरी दुनिया को अगर भारत पर इतना ज्यादा ट्रस्ट है तो इसमें आप सब प्रवासी भारतियों का भी बहुत बड़ा योगदान है आप जहां भी गए भारत को भारतियों को साथ ले करके गए आप भारतियों को जीते रहें आप भारतियों से लोगों को जगाते भी रहें हैं और आप देखिए फूड हो या फैशन हो फैमिली वेल्यूज हो या बिजिनेस वेल्यूज आपने भारतियों का प्रसार किया है मेरा यह हमेशा से मानना हरा है कि भारत का कल्चर अगर दुनिया भर में लोग प्रिय हुआ है तो मेगेजिन्स कुक बोग्स या मैन्यूल से ज़्यादा आप सभी के जीवन के कारण आप सभी के आच्रन के कारण आप सभी के वहवार के गारण यह सब संबव हुआ है भारत ने कभी भी कुछ भी दुनिया पर न थोपा है न थोपने की कोशिश की है न कभी थोपने का सोचा है बलकि दुनिया में आप सभी ने भारत के लिए एक जिग्यासा पैदा की एक इंट्रेस्ट पैदा किया है भले वो कौतुक से शुरूवा हो लेकिन वो कन्विक्शन तक पहुँचा है आज जब भारत आत्म निर्वर बनने के लिए आगे बढ़ रहा है तो यहां भी ब्रांड इंडिया की पहचान को मजबुद बनाने में आपका रोल एहम है जब आप मेड इन इंडिया प्रोडस का जादा से जादा यूज़ करेंगे तो आपकी इर्दगिर रहने वालों में भी इनको लेकर विश्वास बढ़ेगा आपके कलीज को आपके दोस्तों को जब आप मेड़ी इंडिया प्रोडस यूज़ करते हुए देखेंगे तो क्या आपको इस पर घर्व नहीं होगा ती से लेकर टेक्स्टाइल और ठेरपी तक यह कुछ भी हो सकता है मैं तो आनद होता है जब आज खादी दुनिया में आकर्शन का केंद्र बन रही है इससे आप भारत के एक्सपोर्ट का वॉल्यूम तो बढ़ाएंगे ही साथ ही भारत की रीच डाइवर्सिटी को भी दुनिया तक पहुंचाएंगे सबसे बड़ी बात आत्म निर्भर भारत अभ्यान के तहट आप दुनिया के गरीब से गरीब तक एफ़र्डेबल और क्वालिटी सॉलुशन पहुंचाने का जड़िया बनेंगे फ्रेंट्स भारत्वें इन्वेस्टमेंट हो या फिर बड़ी मात्रा में रेमिटन्सिस का कॉंट्रिबुशन आपका योगदान अतुलनिय रहा है आपकी एक्सपर्टाइज आपके इन्वेस्टमेंट आपके नेटवर्क्स आपके अनुभव का लाप हर भारतिय पुरा हिंदुस्तान हमेशा हमेशा के लिए गवरों भी करता है और आपके लाप के लिए वह हमेशा आतूर भी रहता है इसके लिए हर जरूरी कदम उठाए भी जा रहे हैं ताकि आपको भी अवसर मले और यहां क्या पिक्षाय भी पूरी हो आप मैंसे काफी लोग जानते हैं कि कुछ सब्ता पहले ही पहली बार वैश्वीक भारतिय वैज्ञानिक समीट शौर्ट फ्रम में उसे कहा गया वैभव वैभव का आयोजन किया था इस सम्मेलन में सतर देशों के पचीस हजार से ज़्यादा साइंटीस्ट और एक्सपर्ट ने करीब साड़े साथ सो घंटों तक चर्चा की और इससे 80 सब्जेक्स पर करीब 100 रिपोर्ट निकली जो कई छेत्रों में टेकनोलोजी और सिस्टिम के विकास में काम आने वाली है यह सम्माद अब ऐसे ही जारी रहेगा इसके अलावा बी तेन महनों में भारत ने एजुकेशन से लेकर एंटरपाइस तक सार्थक बदलाव के लिए स्ट्रक्ट्रल रिफॉर्म्स किये हैं इसमें आपके इन्वेस्मेंट के लिए ओपर्ट्यूनिटीज का विस्तार हुआ है मैनुफेक्टरिंग को प्रमोट करने के लिए प्रोड़क्शन लिंग सब्सिडी स्कीम यह बहुत पॉपिलर हुई है और बहुत कम समय में बहुत पॉपिलर हुई है आप भी इसका भरपुर लाब उठा सकते हैं साथियों भारत सरकार हर समय हर पल आपके साथ आपके लिए खड़ी है दुनिया भर में कोरोना लोकडाउन से विदेशों में फसे 45 लाग से जादा भारतियों को बंदे भारत मिशन के तहर रेस्क्यू किया गया विदेशों में भारतिय समुदाय को समय पर सही मदद मिले इसके लिए हर संभव प्रयास किये गए पैंडेमिक के कारण विदेशों में भारतियों के रोजगार सुरक्चित रहे इसके लिए डिप्लोमेटिक स्तर पर हर संभव कोशिश की गई गल्व सहीत अनेक देशों से लोटे साथियों के लिए skilled workers, arrival database for employment support यानि स्वदेश नाम की नई पहल शुरू की गई इस database का उदेश बंदे भारत मिशन में लोट रहे workers की skill mapping करना और उने भारतिय और विदेशी कंपनियों से जोड़ना है इसी तरह दुनिया भर में भारतिय समुदाय के साथ बहतर connectivity के लिए रिष्टा नाम का नया portal launch किया गया है इस portal से मुश्टिल समय में अपने समुदाय से communicate करना उन तक तेजी से पहुँचना आसान होगा इस portal से दुनिया भर के हमारे साथियों के expertise का भारत के विकास में उप्योग करने में भी बहुत मदद मिलेगी साथियों यहां से अब हम आजादी के पच्चतरवे साल की तरफ आगे बढ़ रहे हैं अगला प्रवासी भारती दिवस आजादी के पच्चतरवे वर्ष के समारों से भी जुडेगा महत्मा गांदी नेता जी सुभास चंद्र बोच स्वामी विवेकानन ऐसे अंगिरेत महान व्यक्तित्वा की प्रणा से दुनिया भर के भारतिय समुदायने आजादी मैं अहें भूमी का निबाई है ऐसे में ये समय उन साथियों को उन सेनानियों को भी याद करने कहा है जिनोंने भारत से बाहर रहते हुए भारत की आजादी के लिए काम किया मेरा विश्व भर में फैले हुए सभी भारतिय समुदाय के लोगों से हमारे मिशन में बैटे हुए सभी लोगों से यह आगर रहेगा कि हम एक डिजिटल प्लेटफॉर्म त्यार करें एक प्लेट पोर्टल त्यार करें और उस पोर्टल में ऐसे प्रवासी भारतियों का जिनोंने आधादी के जंग में विश्व भुमी का निभाई है उनकी साहरी तथ्याधारी चीजें उसमें रखी जाएं जहां भी फोटो उपलब तो हैं फोटो रखी जाएं विश्व भर में कब किसने क्या किया कैसे किया इन बातों क्या उसमें बढ़न हो हर भारतिये के प्राक्रम का पुर्शार्त का त्याग का बलिदान का भारत माता के प्रति उसकी भक्ति का गुर्गान हो उनकी जीवन गाताएं हो जिनोंने विदेश में रहते हुए भारत को आजहात कराने में अपना योगदान दिया और मैं तो यह भी चाहूंगा कि अब जो क्विश कॉंप्टिशन के लिए जो क्विश तयार होंगे उसमें विश्व भर में ऐसे भारतिये समुदाय के योग चेप्टर हो पांच सो साथ सो हजार वो सवाल हो जो विश्व भर में पहले हुए भारतियों के विश्व में भी जिग्यासु लोगों को लिए जिग्यान का एक अच्छा सरोवर बन जाए ऐसे सारे कदम हमारे बंधन को मजबूत करेंगे आने वाली पीडियों को प्रेरित करेंगे आप सब इतनी बड़ी तादाद में आज वर्चुली मिले हैं कोरोना के कारण रूबरू में मिलना सम्भव नहीं हुआ है लेकिन भारत का हर नागरी हमेशा यहीं चाहता है कि आप स्वस्त रहें आप सब सुरक्षित रहें अपना और देश का नाम रोशन करते रहें इसी कामना के साथ मैं फिर एक बार सुरीनाम के राष्पती जी का रदेपुर्वक आभार व्यक्त करता हूं उन्होंने जो हम सब को प्रेना दी हैं हमारे साथ जुड़े हैं विस सचमुच में भारत का गवरो बढ़ाने वाले उ उनका भी विशेश धन्यवाद करता हूं और इसी कामना के साथ आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद